भैया, ये सवाल आपके एग्ज़ाम में सिर्फ तीन नंबर में या तो दो नंबर में ही एग्ज़ाम में आता है, और यह एक बार नहीं सत्रह बार एग्ज़ाम में आ चुका है। तो कोई भी छात्र इस सवाल को इग्नोर करके आगे नहीं जाएगा। वीडियो पूरा देखो, मैं जिम्मेदारी और गारंटी लेता हूँ कि तुम्हें समझ में आएगा, ऐसा समझ में आएगा कि उनतीस फरवरी को पेपर में भी तुम डायरेक्ट इसको लिख पाओगे। बस वेट करो और ग्रेट तरीके से मैं पढ़ाऊंगा। वीडियो अच्छा लगेगा, लाइक नहीं करना है, डिसलाइक करना है। देखता हूँ कौन कौन डिसलाइक करता है, ठीक है। चलिए, लाइक नहीं करना, डिसलाइक करना, नीचे वाला जो सिंबल है वो वाला दबाना है। देखते कितने डिसलाइक आते हैं, बस आप देखो। यदि किसी सरल रेखा की दिक्कोज्या एल एम एन है, दिक्कोज्या क्या है? एल है, एम है, एन है, एल है, एम है, एन है, ठीक है। तीनों लिख लिया हमने, इधर एल एम एन लिख दिया। उसके बाद सिद्ध करना कि L square plus M square plus N square बराबर वन। तो आपको दिक कोज्या दिया रहे तो दिक अनुपात मान लेना है। लिखेंगे माना दिक अनुपात ए कामा बी कामा सी है, ठीक है। क्या मान लेंगे? माना दिक अनुपात A comma B comma C है। बस तीन ही अक्षर ए बी सी इधर लिख दिया और एल एम एन इधर तो दिया ही है भाई। तो तुम बचपन में चले गए, कक्षा एक में, नर्सरी में, एल के जी में, यू के जी में, एल एम एन पा गए। क्वेश्चन में तो है पहले से ए बी सी दिक अनुपात के रूप में लिख दिया। अब इसके अलावा कुछ भी नहीं करना है, बस देखते रहना है। क्या है, एल बराबर सूत्र होता है पहला दिक अनुपात ए बटे करड़ी में तीनों का होल स्क्वायर जोड़ देंगे, इसका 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 स्क्वायर करके क्या करेंगे, जोड़ देंगे, तीनों पर स्क्वायर लगा के जोड़ देना ऐसे। यम का मान एल के बाद यम आता है और ए के बाद बी आता है, तो बीच वाला अनुपात ऊपर रहेगा, दिक अनुपात बी बटे करड़ी में तीनों के होल स्क्वायर, ठीक है। फिर लास्ट वाला सी बटे, ध्यान दीजिएगा, सी बटे करड़ी में A square plus B square plus C square, clear. तो भैया इन तीनों में करड़ी के अंदर एक ही चीज़ है, क्या है? A square B square C square, A square B square C square, A square B square C square. यहाँ भी, यहाँ भी, यहाँ भी है, ऊपर ए है, ऊपर भी है, ऊपर सी है, ए बी सी ऊपर ऊपर रहेगा। अब हमें इसका लेफ्ट हैंड साइड लेना, राइट हैंड साइड लाना है। ध्यान से देखो, हम इसका बायां पक्ष ले लेते हैं, L square plus M square plus N square. L का मान क्या है? ये वाला है, देख के लिखिए, देख के लिखिए। इस पर क्या लगाना है? देखो स्क्वायर लगा तो यहाँ भी लग जाएगा। ऐसे एम का मान लिखना है, बी बटे करड़ी में इतना, A square plus B square plus C square. N का मान यहाँ से ले लीजिए, सी बटे A square plus B square plus C square whole square. ठीक है, अब देखो ये स्क्वायर इसके ऊपर भी लग जाएगा। ठीक है, करड़ी के ऊपर स्क्वायर लगाएंगे तो करड़ी क्या होगी? गायब हो जाएगी। ये करड़ी क्या है? गायब। तो बचा आपका A square plus B square plus C square. और ये स्क्वायर बी के ऊपर लगा दीजिए, करड़ी गायब, A square plus B square plus C square. और ये स्क्वायर सी के ऊपर लगा दीजिए, यहाँ से करड़ी गायब। ठीक है, तो एक बात मैं बता दूं, करड़ी गायब कब होती है? जब उस पर होल स्क्वायर अप्लाई होता है तब। तो ये होल स्क्वायर करड़ी पर भी था, इस नाते करड़ी नीचे से गायब है। ये होल स्क्वायर इस करड़ी पर भी था तो इस नाते गायब है। ये होल स्क्वायर इस करड़ी पर भी था, इस नाते नीचे से गायब है। अब तीनों का नीचे वाला नीचे वाला नीचे वाला बराबर है, तो क्या हुआ? A square plus B square plus C square, ऊपर वाला प्लस ऊपर वाला प्लस ऊपर वाला, ऊपर वाला प्लस ऊपर वाला प्लस ऊपर वाला। भाई देखो ऊपर भी सेम चीज़ है, नीचे भी सेम चीज़ है, तो क्या होगा? कट जाएगा। तो वन बटे वन बराबर क्या आ गया? वन आ गया। ठीक है जी, आपका क्या है आंसर है। समझ गए मेरे भाई? कोई दिक्कत परेशानी मुसीबत हो तो बता देना, बता दोगे ना? चलो तो फिर आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। और ये तेरह बार कभी एल बन के आया, कभी एम बन के आया, कभी ए बन के आया, कभी बी बन के आया, कभी सी बन के आया, कभी एक्स बन के आया, कभी वाई बन के आया, कभी जेड बन के आया, लेकिन आया खूब दबा के। और एग्जाम में आएगा तो तुम भी दो नंबर या तीन नंबर का तोहफा तो पा ही जाओगे भाई। तो अगले सवाल पे चलते हैं, ध्यान से देखना। देखो भाई, ये सवाल भी आपके एग्जाम में चार नंबरों में आने की हद पार कर चुका है। मतलब चार नंबरों में ये सवाल सोलह बार आपके board परीक्षा में आया हुआ है।
विश्वास के लिए आप थंबनेल देखे ही होंगे और आपके पास क्वेश्चन बैंक अगर पिछले दस सालों के मौजूद हैं तो सारे क्वेश्चन बैंक में भी आप पाएंगे इसको। अगर पेपर भी आपके पास पिछले दस सालों का मॉडल पेपर होगा या या अनसाल पेपर दस सालों का इकट्ठा रखे होंगे तो भी आपके पास मिल जाएगा। तो दिल थाम के बैठना, बता रहा हूँ, एग्ज़ाम तक याद रखना, बस मुझे भी याद रखना। और पॉलिटेक्निक एंट्रेंस एग्जाम की अगर आप लोगों में से कोई तैयारी करना चाहता है तो वह इस फ़ोन नंबर पे कॉल करके अपनी सीट बुक करा ले भाई। हैं, वीडियो कॉलिंग वाला बैच लेना हो तो वीडियो कॉलिंग वाला ले ले, रिकॉर्डेड वाला लेना हो तो रिकॉर्डेड वाला ले ले। पचहत्तर पच्चीस इक्यासी अस्सी अड़तीस और सोलह घंटे की वीडियो चाहिए तो अभी लीजिए। board एग्जाम बारहवीं के मैथ का पेपर तैयार करना है तो अभी कॉल कीजिए। पॉलिटेक्निक तैयारी करना है तो भी कॉल कीजिए। हर तरह की सुविधा आपके लिए मैंने मौजूद रखा है। अच्छा, दिखाइए कि रेखा युग में इतना और इतना के मध्य कोण इतना है। बेटा चार नंबर, कितना? चार नंबर की तैयारी है। मुझे तो बड़ा उत्साह आ रहा अंदर से बताते हुए कि ये चार नंबर फिक्स है आपके, चार नंबर फिक्स है। कैसे? देखो मैं बता रहा हूँ, बचपन में शुरुआत में जब स्कूल गए तो A for apple, B for ball, C for cat पढ़ाया गया। तो आज इस क्वेश्चन में सिर्फ ए और बी और सी तीन ही अल्फाबेट पढ़ना, आंसर आ जाएगा। ठीक है, क्या है, ध्यान से देखो, ध्यान से देखो बेटा, लिखेंगे ए बी सी, दो बार लिखेंगे भाई, फिर लिखेंगे ए बी सी, यहाँ लिखेंगे वन वन वन, यहाँ लिखेंगे टू टू टू, बराबर का चिन्ह लगाना कौन नहीं जानता भाई, लगा दीजिए। अब देखो A one B one C one का मान क्या है, तीन है, पाँच है, चार है। यहाँ लिखेंगे तीन है, पाँच है, चार, फिर वन वन टू, क्या क्या, वन वन टू, एक लाइन एक लाइन तैयार हो गया। देखा प्रभु, कक्षा एक में ही वन टू थ्री पढ़ाया गया, कक्षा एक में ही ए बी सी पढ़ाया गया, वही चीज हमने भी आपको पढ़ाया। अब आप बताओ कक्षा एक का लेवल अच्छा है ना? आगे देखो भाई, अब यह सवाल का जो आंसर है ऐसे सूत्र पे आधारित है जो सूत्र याद करना आपके लिए बहुत बड़का बोझ है। तो आज उस बड़े से बड़े बोझ को मैं बहुत छोटा कर दूंगा। मैं कसम बता रहा हूं, सूत्र जाने अनजाने में, मजाक मजाक में, खिलवाड़ खिलवाड़ में आपको याद करा दूंगा। और सूत्र ऐसा याद होगा, ऐसा याद होगा कि board परीक्षा के बाद भी याद रहेगा।
मैं भी याद रहूँगा, ऐसा नहीं है कि सूत्र में याद रहेगा, पढ़ाने वाला भी याद रहता है। बात गांव में कहोगे मास्टरवा बताया था, भले चाहे जिस लैंग्वेज में कहोगे, नाम लोगे, याद करोगे, लेकिन याद जरूर करोगे। तो भाई ये फ़ोन नंबर हटाते हैं। देखो इतना मज़ेदार वीडियो प्रभु श्री राम आपके लिए भेजे हुए हैं। देखो भाई अभी सिर्फ ए बी सी चला, वन टू थ्री चला, फिर वही चलेगा। कास थीटा बराबर सूत्र होता है, क्या होता है, क्या होता है, ध्यान से सुनो। क्या इधर मैंने दो बार लिखा था A B C, A B C लिखा था ना, ठीक उसी तरीके से इधर भी दो बार लिखेंगे ए, फिर लिखेंगे प्लस चिन्ह लगा के दो बार लिखेंगे बी, फिर लिखेंगे प्लस चिन्ह लगा के दो बार सी। हर चीज दो बार, दो बार ए, दो बार बी, दो बार सी, हो गया। बटा का लाइन खींच दो, दो बार करड़ी बना दो, दो बार करड़ी बना दो नीचे। ध्यान से देखना, हर चीज को दो बार, दो बार ए है, दो बार बी है, दो बार सी है, दो बार करड़ी है। दो दो बार वाला चीज याद रखोगे, सूत्र अपने आप तैयार हो गया। इसके अंदर भी क्या लिखेंगे, A plus B plus C, तो यही चीज इसके अंदर भी लिख दो, A plus B plus C, हो गया। A B C, A B C, ऊपर भी A A B B C C, नीचे दो बार करड़ी है। क्या कुछ नया मैंने आपको पढ़ाया? कुछ भी नहीं। बचपन में ले गया हूँ, क्लास वन में, एल के जी में, यू के जी में। मजा आ रहा है? ले मजा ले। अब देखो ध्यान से देखो, यहाँ लिखेंगे वन वन वन, यहाँ पे लिखेंगे टू टू टू, सबके ऊपर square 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 square. यहाँ लिखेंगे बारह, फिर बारह, फिर बारह, बारह बारह लिख देंगे। अरे ऐसे समझो one two one two one two, सूत्र बन के तैयार हो गया। सूत्र बन के क्या हो गया, तैयार। अब ये सूत्र अगर आपको कोई दे दे लिख के कि याद करो तो याद नहीं होगा, लेकिन मेरा स्टाइल याद करा देगा आपको। स्टाइल क्या है, स्टाइल क्या है, जरा एक बार देख लो। मेरे साथ मेरे आँख में आँख मिला के बोलना है, इधर देख के नहीं बोलना है। मेरी आँख में आँख मिला के बोलना, मैं भी तुम्हारी आँख में आँख डाल के देख रहा हूँ ध्यान से, पलक नहीं गिराऊंगा, ऐसे से नहीं करूंगा।
देखो कास थीटा बराबर दो बार ए, दो बार बी, दो बार सी, फिर बटे की लाइन, दो बार करड़ी बनाएँगे, फिर उनके अंदर लिखेंगे A plus B plus C, फिर अगली करड़ी में भी A plus B plus C, और करड़ी के अंदर A square plus B square C square, तीनों में स्क्वायर लगा देंगे, दूसरी करड़ी में भी स्क्वायर लगा देंगे, करड़ी के अंदर नीचे पहले वाले करड़ी में वन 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 वन, दूसरे वाले में टू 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 टू, और जो ऊपर दो बार ए है उसके नीचे वन टू, जो दो बार बी है उसके नीचे भी वन टू, दो बार सी है उसके नीचे भी वन टू। भाई मैंने पलक झपकाने का प्रयास किया लेकिन रोकने का प्रयास किया, एक दो बार झपक गया था गलती से। एक काम करते हैं, आंख बंद करते हैं, सोचते हैं कि सूत्र कैसे लिखा था। ए हो गया, देखिए आंख बंद हो गया, दिखाई न देने का मतलब क्या हुआ, आंख बंद हो गया। अब सोचो दो बार ए, दो बार बी, दो बार सी, दो बार करड़ी, ये तो चुप बना ही लो, दो बार ए, दो बार बी, दो बार सी, दो बार करड़ी बना लो, बना लो, दो बार ए, दो बार बी, दो बार सी, करड़ी भी बना लीजिए दो बार, A plus B plus C, A plus B plus C, one one one, two two two, square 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 square, और यहाँ पर one two one two one two यानी one two one two one two. Formula भैया तैयार हो गया। अब इससे ज़्यादा मैं नहीं समझाऊंगा, इससे ज़्यादा मैं नहीं समझाऊंगा। अब इसके आगे आंसर आने वाला है, कुछ होगा नहीं। ए वन गुणे ए टू मतलब सीधा तीन गुणे एक, तो तीन का एक में गुणा करेंगे तो तीन एकम तीन आएगा, कास थीटा बराबर तीन। और फिर बी वन गुणे बी टू यानी पाँच गुणे एक, पाँच एकम पाँच आएगा। फिर सी वन गुणे सी टू यानी चार गुणे दो, चार दूनी आठ आएगा। करड़ी में आ जाओ, A one B one C one का स्क्वायर, तीन का पाँच का चार का स्क्वायर, तीन का नौ, पाँच का पच्चीस, चार का सोलह, नौ पच्चीस सोलह, ना पच्चीस सोलह। फिर करड़ी में A two B two C two यानी वन वन टू, वन का स्क्वायर वन, वन का स्क्वायर वन, टू का स्क्वायर फोर। बेटा सोलह और नौ पच्चीस होता है, पच्चीस पच्चीस पचास होता है। कड़ी में पचास, चार एक पाँच एक छः, कड़ी में छः, कड़ी में पचास, कड़ी में छः।
तीन पाँच आठ आठ सोलह बटे कड़ी में पचास, कड़ी में छः। एक काम करते हैं, पचास को पच्चीस दूना पचास लिखते हैं और छः को तीन दूना छः लिखते हैं। तो सोलह बटे कड़ी में पच्चीस दूनी पचास हुआ, कड़ी में तीन दूनी छः हुआ। तो अब इधर लिख देता हूँ, कास थीटा बराबर सोलह ऊपर रहेगा, पच्चीस बाहर आएगा, क्या हो जाएगा पाँच, और कड़ी में दो गुणे कड़ी में दो, ये भी बाहर आ जाएगा, दो बनेगा, कड़ी में क्या रह जाएगा, सिर्फ तीन रह जाएगा। ऐसे दो से सोलह काटेंगे, दो सोलह काटेंगे आठ हो जाएगा। तो कास थीटा बराबर आठ बटे पाँच कड़ी में तीन। कास को इधर लाएंगे तो थीटा बराबर हो जाएगा कास इनवर्स आठ बटे पाँच कड़ी में <clears throat> तीन। एक चीज़ और है, ऊपर नीचे कड़ी में तीन से गुणा कर दो, परिमेयकरण हो जाएगा। तो आठ कड़ी में तीन बटे ये दोनों तीन का कड़ी में तीन गुणे कड़ी में तीन, तीन होता है, तीन पचे पंद्रह, ठीक है। तो कास थीटा बराबर आठ करड़ी में तीन बटे पंद्रह, तो थीटा बराबर कास इनवर्स आठ कड़ी में तीन बटे पंद्रह। यही सिद्ध करना था, देखिए, ठीक है। तो बेटा मेरे सूत्र किसको किसको याद हो गया वो कमेंट में लिखेगा हैप्पी वैलेंटाइन डे, क्योंकि आज चौदह फरवरी है, शाम के दिन ये वीडियो अपलोड कर रहा हूँ। अगर आप वास्तव में अपने सब्जेक्ट से प्यार करते हो, मैथ से प्यार का इजहार करते हो, तो लिख देना happy Valentine day comment section में, और आज इस फार्मूले से प्यार कर लो। ये तरीका, ये तरीका, ये तरीका, चार नंबर पाने का तरीका, ठीक है। तो तुम अगर वैलेंटाइन डे को याद रखोगे तो ये सूत्र भी याद रखेगा, ये सूत्र तुम्हें याद रहेगा। ये याद रहेगा कि यार वैलेंटाइन के दिन मैंने इसे सीखा था, वैलेंटाइन के दिन मैंने इसे पाया था, अपनाया था, एग्जाम में भी आया था, ये भी याद आएगा, ठीक है। तो कुल मिला जुला के बहुत मज़ा आया इस वीडियो के साथ। एक और सवाल दे रहा हूँ, देखो ध्यान से, मज़ा लो मेरे साथ, बस एंजॉय करो विषय का हमारे।
अवकल समीकरण चैप्टर नंबर नौ इतना ज़्यादा बच्चों को कठिन लगता है कि पूछिए मत। और कठिन लगना उसके पीछे कारण है। कारण क्या है कि सबसे पहले तो अवकलन कठिन लगता है, उसके बाद समाकलन तो और कठिन लगता है, और अवकल समीकरण अवकलन और समाकलन दोनों से मिल के बना हुआ होता है, इस नाते ये और ज़्यादा कठिन लगता है। तो भैया रुके रहिएगा, देखिएगा, समझिएगा, कमेंट में रिप्लाई मारिएगा, तब हमको पता चलेगा ना कि मेरे पढ़ाने के बाद आपको अवकल समीकरण कैसा लगा। जिसको अच्छा लगेगा कमेंट करेगा, जिसको बुरा लगेगा वो भी कमेंट करेगा। इस वीडियो को तो डिसलाइक करना है। <coughs> देखता हूँ लाइक ज़्यादा आता है कि डिसलाइक ज़्यादा आता है, ठीक है, ये मैं जानना चाहता था। आइए यहाँ पर और यहाँ तक, जीरो से लेकर के इधर यहाँ तक, ये ये पूरा का पूरा यहाँ पे लिख दो। यहाँ से यहाँ तक नकल करके यहाँ लिखो, नकल करके लिख दिया। नकल करना बड़ा अच्छा लगता परीक्षा में, एक लाइन तो नकल कर ही सकते हो अपने पेपर से कॉपी में। हो गया। एंड अब नेक्स्ट लाइन देखिए क्या होता है। इस तरह के सवाल में मैं आपको एक बात बताऊं, ध्यान से सुनिएगा मेरी बात। जैसे आपके घर शादी है, ठीक है, और शादी में मिठाइयाँ बनी, रसगुल्ला सफ़ेद वाला और लड्डू एक ही में मिक्स करके किसी ने रख दिया। हम्म, एक ही में मिक्स करके किसी ने रख दिया। नहीं, इस रसगुल्ला को नहीं, लड्डू के साथ रसगुल्ला मिक्स नहीं होगा। <clears throat> ऐसे समझो बालूशाही, <clears throat> बालूशाही सूखा आइटम होता है, लड्डू भी सूखा आइटम होता है, दोनों एक ही में किसी ने मिक्स करके रख दिया है। अब आपको आपके गार्जियन ने सलाह दिया कि ऐसा करो बेटा, रस लड्डू और बालूशाही एक ही में किसी मूर्ख आदमी ने मिला दिया है, तुम बेटा एक काम करो, लड्डू छांट के अलग रख दो, बालूशाही छांट के अलग रख दो, ताकि देखने में भी अच्छा लगे और किसी को लड्डू चाहिए तो लड्डू में से लड्डू उठा लो, बालूशाही चाहिए तो बालूशाही में से बालूशाही उठा लो, दे दो, पानी पी लेगा। तो क्या हुआ, यहाँ पर अरेंजमेंट हो रहा है, चीज़ें एक में मिक्स थी, उन चीज़ों को अलग अलग करके अरेंज किया जा रहा है, लड्डू में लड्डू, बालूशाही में बालूशाही। तो कुछ ऐसा ही कॉन्सेप्ट यहाँ पर है।
यक्स के सारे एलिमेंट और वाई के सारे एलिमेंट एक ही लाइन में मिक्स करके रखे गए हैं। हमें क्या करना है, यक्स के सारे पदों को बराबर के राइट हैंड साइड में कर देना है, वाई के सारे पदों को बराबर के लेफ्ट हैंड साइड में कर देना है। जैसे लड्डू और बालूशाही एक में था, अलग अलग हुआ, वैसे हम लोग यहाँ पर पक्षांतर करके इधर से उधर करके बराबर के इधर सारे वाई वाले रहेंगे और इधर सारे एक्स वाले रहेंगे। तो समझ गए। अब हम चलते हैं इसके कार्यक्रम को शुरू करते हैं। प्लस चिन्ह के इधर <clears throat> मेरे दोनों हाथों के बीच में जो कुछ दिख रहा है ये दाहिने पक्ष में लेके जाओ, बाकी चीजें लिख लो, धीरे धीरे होगा। एक ही बार सारा लड्डू तो किनारे होगा नहीं, एक एक दो दो पीस उठा उठा के किनारे होगा ना, वैसे यहाँ भी होता है। देखो माइनस में हो, प्लस वाई स्क्वायर इधर है, minus y square one plus x, ठीक है। कोष्टक सहित लाओगे तो चिन्ह सिर्फ बाहर का बदलेगा, अंदर का नहीं बदलेगा। अंदर का तब बदलता है जब कोष्टक खोल के आता। अब देखिए क्या होगा, वाई को इधर लाना है, एक्स स्क्वायर को उधर ले जाना है, तो one minus y, y square इधर आएगा बटे वाई स्क्वायर और d y by d x, one minus चिन्ह है ही, वन प्लस एक्स है, एक्स स्क्वायर उधर जाएगा बटे में एक्स स्क्वायर हुआ। डी एक्स को भी अब इधर लाइए, ये एक बटे वाई स्क्वायर वाई बटे वाई स्क्वायर अलग अलग करिए, ठीक है। एक बटे वाई स्क्वायर माइनस वाई बटे वाई स्क्वायर, ऐसे इतना बटे इतना अलग, इतना बटे इतना अलग, दो टुकड़ा में बट गया। और इसमें से सिर्फ लिखेंगे डी वाई। ऐसे यहाँ भी एक बटे एक्स स्क्वायर माइनस रहेगा बाहर, एक बटे एक्स स्क्वायर अलग प्लस एक्स बटे एक्स स्क्वायर अलग, और ये जो डी एक्स है इधर आ रहा है यहाँ, तो यहाँ आ जाएगा डी एक्स, तो डी एक्स आपका यहाँ, डी वाई आपका यहीं पर, एक बटे वाई स्क्वायर अलग, वाई बटे वाई स्क्वायर अलग, एक बटे एक्स स्क्वायर अलग, एक्स बटे एक्स स्क्वायर अलग। यहाँ तक अगर क्लियर है, लाइन क्लियर है तो आगे चलते हैं। एक बटे वाई स्क्वायर <clears throat> इसको ऊपर उठाएंगे अंश में तो वाई की घात माइनस वन होगा, ऐसे, सॉरी वाई की घात क्या होगा, माइनस दो होगा। अरे वाई की घात प्लस दो, ऊपर जाएगा तो वाई की घात माइनस दो, और वाई से वाई कटेगा तो एक बटे वाई बचेगा।
ठीक है, डी वाई। यहाँ पर भी एक्स को ऊपर ले लीजिए तो एक्स की घात माइनस दो, एक्स एक्स कटेगा तो एक बटे एक्स बचेगा। ऊपर से पूरा कट गया तो वन बचता है तो वन यहाँ लिखा गया, नीचे से एक गो एक्स बचा था उसको लिखा हूँ और डी एक्स। अब देखा गया कि y के सारे टर्म बराबर के बाएं पक्ष में, बराबर के इधर सारे y वाले हैं, बराबर के इधर सारे x वाले हैं। तो अब तो वो काम हो गया, लड्डू लड्डू में सारा चला गया, बालूशाही बालूशाही में चला गया। देखिए इधर सारा x वाला, इधर सारा y वाला। अब इसके आगे कदम क्या करना है, इसके आगे का कदम क्या है, अब इसके आगे हमें समाकलन कर देना बेटा और कुछ नहीं करना। दोनों पक्षों का समाकलन करने के लिए क्या करेंगे, ये सिंबल लगा देंगे दोनों पक्षों में, ठीक है। लगा दिया समाकलन का सिंबल। देखो <coughs> y के सापेक्ष y की घात माइनस दो का समाकलन क्या होगा, इसी में एक जोड़ते हैं ना, इसमें क्या जोड़ेंगे, घात में एक जोड़ेंगे, y की घात माइनस दो में एक जोड़ेंगे, वही वही चीज नीचे भी लिख देंगे ऐसे, ठीक है। और एक बटे y का समाकलन क्या होता है, लाग y। एक बटे y को क्या लिखते हैं, लाग y, तो माइनस लाग y बराबर एक्स पे घात माइनस दो का समाकलन, <clears throat> तो एक्स पे घात माइनस दो में प्लस वन जोड़ेंगे, वही काम यहाँ भी करेंगे। एक बटे एक्स का समाकलन क्या होगा, लाग एक्स, क्या होगा, लाग एक्स। लेकिन क्या यहाँ शुरुआत में माइनस चिन्ह है तो ये माइनस चिन्ह रहेगा ही, ठीक है, यहीं पर। अब देखिए जगह कम पड़ गया, मेरे लिखने का तरीका गलत हो गया और मैं आपको कोई गलत तरीका नहीं सिखाऊंगा। फिर से मैं लिखता हूँ, देखिए y की घात माइनस दो प्लस एक बटे माइनस दो प्लस एक लाग y बराबर माइनस चिन्ह रहेगा ही रहेगा इधर वाला, इसका समाकलन माइनस दो प्लस वन बटे माइनस दो प्लस वन एक बटे एक्स का समाकलन लाग एक्स होता है, ठीक है, प्लस सी। अब देखिए एक में से दो घटेगा माइनस एक, एक में से दो घटेगा माइनस एक, तो नीचे वाला माइनस एक लिखेंगे नहीं, नीचे वाले को सिर्फ माइनस वन समझेंगे।
लाइट कम हो गया था तो माइनस वाई की घात माइनस एक, ठीक है। ये माइनस कहाँ से आया, नीचे से, एक में से दो घट गया है तो माइनस एक आया, माइनस एक का गुणा इसमें हो गया लेकिन माइनस चिन्ह रह गया, और एक में से दो गया माइनस एक, माइनस लाग वाई बराबर, हम्म, यही चीज़ यहाँ भी एक काम करते हैं, ये लिखेंगे वाई की घात माइनस वन को एक बटे वाई और ये एक बटे एक्स, लेकिन इस माइनस के वजह से ये माइनस हो जाएगा प्लस एक बटे एक्स, और इसके वजह से ये हो जाएगा minus log x plus c, ठीक है। माइनस लाग एक्स बाएं पक्ष में आएगा, प्लस लाग एक्स और माइनस लाग वाई पहले से है, बराबर एक बटे एक्स इधर पहले से है, माइनस एक बटे वाई उधर जाएगा प्लस एक बटे वाई और प्लस में c. Log m minus log n बराबर क्या होगा, लाग एम बटे एन यानी एक्स बटे वाई, लाग एक्स बटे वाई बराबर एक बटे एक्स प्लस एक बटे वाई प्लस सी, यही आपका आंसर है, ठीक है। बस अवकल समीकरण हल हो गया, चार नंबर मिलना था, मिल गया। आप कमेंट करके बताइएगा आपको कैसा लगा, ठीक है। बड़ा ही छानबीन करने के बाद ये तीन सवाल मैंने रिसर्च किए, तीनों सवाल की फ्रीक्वेंसी देखा जाए तो 35 बार लगभग तीनों सवाल मिला जुला करके एग्ज़ाम में आ चुका है। तो जिन बच्चों को गणित में अच्छे नंबरों के साथ पास होना है वे इन तीनों सवालों को तीन बार, चार बार, पांच बार रिपीट कर लें, ताकि एग्जैक्ट यही सवाल एग्ज़ाम में आए तो बल्ले बल्ले, इसके जैसा आए तो भी बल्ले बल्ले, क्योंकि मैंने सिखाया आपको, रटाया नहीं है, मैंने सिखाया है, आप सीखे हैं तो एग्ज़ाम में इसके जैसा कर सकेंगे। और कई टीचर आपको सिर्फ रटवा रहे हैं आजकल, तो भैया उनके चक्कर में आप पिस जाओगे। बस आपसे मैं इतना ही कहना चाहूँगा कि आप वीडियो पूरा देखिए, नोट करिए, अपने से भी हल करिए, तो उसका आपको फ़ायदा मिलेगा, नहीं तो कुछ नहीं मिलेगा बेटा, समझे। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.